तो दोस्तों स्वागत है इस वीडियो में। कंप्यूटर ऑपरेटर यूपी पुलिस की जो भर्ती है उसके बारे में बहुत अच्छी वीडियो आपके लिए मैं कोर्स लेके आने वाला हूं। और उसमें क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा, कंप्यूटर और रीजनिंग दोनों चीज़ मैं आपको बताऊंगा। कंप्यूटर को मैं पढ़ाने वाला हूँ, रीजनिंग ही कराऊंगा प्रैक्टिस। सबसे पहले मेरे को क्या करना है पूरी स्ट्रेटजी बताऊंगा, वीकली मॉक टेस्ट भी मिलेंगे, डाउट ग्रुप भी मिलेंगे, क्लास नोट्स भी मिलेंगे, ठीक है। तो देखिए सबसे पहले मैं बता दूं आपका जो बैच रहेगा 10 मार्च से आने वाला है। बैच में क्या रहेगा क्या नहीं रहेगा वो जानकारी मैं आगे बताता हूँ। कहीं भी देख लेना, 400-500 रुपये से स्टार्टिंग हो रही है, 600-700 से स्टार्टिंग हो रही है ऐसे बैच की। लेकिन मैं 100% फ्री रखूँगा। क्यों? क्योंकि मैं आपको इसमें 2 सब्जेक्ट पढ़ाने वाला हूँ, कंप्यूटर एंड रीजनिंग, ठीक है। और मेरे चैनल पर ही पहला कोर्स है, इसीलिए मैं आपके लिए सारी चीज़ फ्री लेके आने वाला हूँ। पूरी प्रैक्टिस टेस्ट भी मैं बताऊँगा, ऑनलाइन प्रैक्टिस टेस्ट आप कहाँ दे पाओगे, आपको वीकली मिलेंगे और वो जो मैं बताऊँगा वो कहीं भी आपको किसी भी चैनल पर नहीं मिलने वाले हैं, ठीक है। सिलेबस ऑलरेडी मैं वीडियो बना चुका हूँ। तो देखिए रीजनिंग की तो मैं प्रैक्टिस टेस्ट कराऊँगा, मतलब आपको प्रैक्टिस कराऊँगा, लेकिन जो आपकी कंप्यूटर है, कंप्यूटर को मैं पहले पूरा आपका जो भी सिलेबस है सिलेबस कंप्लीट कराऊँगा अच्छी तरीके से। उसके बाद फिर मैं आपकी कंप्यूटर की प्रैक्टिस और रीजनिंग की प्रैक्टिस साथ साथ में कराऊंगा, ठीक है। रीजनिंग बहुत अच्छी चीज़ है, क्योंकि रीजनिंग तो जिसको तैयारी नहीं करनी है उसको भी करनी चाहिए, क्योंकि आपका आईक्यू लेवल, आपकी थिंकिंग सब चीज़ बढ़ती है। और दूसरी बात, अगर आप कंप्यूटर पढ़ना चाहते हो और कंप्यूटर के फील्ड में हो तो रीजनिंग ऑटोमेटिकली आपकी अच्छी हो जाती है, क्योंकि रीजनिंग एक लॉजिकल बिल्डिंग जो मतलब आपकी एप्टीट्यूड बोलते हैं ना, तो वो लॉजिकल बिल्डिंग होती है, आपकी तर्क शक्ति होती है। तो क्योंकि प्रोग्रामिंग में भी लॉजिक बनाने पड़ते हैं, तो रीजनिंग बहुत लगती है, क्योंकि रीजनिंग बहुत अच्छी चीज़ है। ये इधर ये हवा बना दिया है, लेकिन रीजनिंग बहुत अच्छी चीज़ है, जैसे गेम की तरह आप लोगे ना तो बहुत अच्छी चीज़ है। तो कंप्यूटर का पूरा सिलेबस मैं कंप्लीट कराऊंगा। 10 तारीख से आपकी क्लास इस चैनल पर आएंगी। तो अभी मैं बता रहा हूँ आपको प्रैक्टिस टेस्ट कहाँ मिलेंगे। ये सरकारी MCQ website है, इधर कोर्सेज है, कोर्सेज पर जाएंगे, इसमें नीचे आप आएंगे तो कंप्यूटर एग्जाम मिलेगा, इसमें कंप्यूटर ऑपरेटर और प्रोग्रामर ग्रेड 2। तो कंप्यूटर ऑपरेटर पर क्लिक करेंगे तो ऐसा पेज खुलेगा। अभी कोई बैच आपको नहीं दिखेगा। जो बैच होगा वो आपको मिलेगा कब, जब मैं क्लास स्टार्ट करा दूंगा तब, ठीक है। वो कैसे रहेंगे मैं वो भी दिखा देता हूँ। जैसे कि इसमें मैं अभी आपको बता दूँ वर्तमान में कौन क्या, इसको मैं ओपन करता हूँ तो अभी इसमें भी जो है कोई भी अभी कोर्स नहीं है। जो कोर्स है वो आपको दिखा देता हूँ, ठीक है। स्टैटिक जनरल नॉलेज में यहाँ पर भी कुछ कोर्स पड़े हुए हैं, वही मैं आपको दिखा देता हूँ। कुछ प्रमुख क्रांतियाँ थीं, उत्तर प्रदेश में भी आया था। देखिए ऐसे करके पूरा पैटर्न रहेगा आपका। हरित क्रांति, ठीक है, गेहूँ चावल, और इसमें आपको साथ साथ इधर करेक्ट क्वेश्चन ऊपर मतलब दिखा रखा है, करेक्ट के लिए 1 नंबर है और जो गलत हो जाएगा तो -1 नंबर। और उधर भी आपकी लाइव आपकी चलते रहेंगे कि कितने करेक्ट कितने रॉन्ग, और रिजल्ट, ये रिजल्ट भी आपका दिखाएगा, 50% ऊपर होगा तो आपका ग्रीन कलर में आ जाएगा, ठीक है। मैं दिखाऊंगा, देखते जाना, कलर भी इसका चेंज होता रहेगा। श्वेत क्रांति, श्वेत क्रांति दूध उत्पादन। बहुरंगी ये इंद्रधनुष क्रांति में आ जाती है, जिसको सभी क्रांतियों के कलर शामिल हो जाते हैं। NH क्रांति नेशनल हाईवे रोड मतलब चतुर्भुज सड़क परियोजना। तो गुलाबी क्रांति ये झींगा मछली का था, ठीक है। भूरी क्रांति आप बताइए, जैसे खाद, अब जैसे आपका इतना कुछ परसेंट हो गया होगा तो येलो कलर होगा, अगर 50% से ऊपर जाएगा ग्रीन कलर में आपका इधर हो जाएगा, ठीक है। ग्रीन गोल्ड बताइए क्या हो सकता है, ठीक है, ये चाय उत्पादन का होता है। अमृत क्रांति नदियों को आपस में जोड़ने से। पराबैंगनी, ठीक है, ये भिंडी की होती है। काली क्रांति सीरायुक्त पेट्रोलियम। नीली क्रांति मत्स्य उत्पादन। पीली क्रांति बताइए चावल, गेहूं, तिलहन। रजत क्रांति आपकी किसकी होती है, ठीक है, ये अंडे की होती है। स्वर्ण क्रांति फलों और शहद की होती है। लाल क्रांति आप बताओ, ये लाल का मतलब मांस होता है। ऐसे करके आपको पूरे इसमें मिलते रहेंगे क्वेश्चन, और क्वेश्चन ऐसे ही दोगे आप कंप्यूटर ऑपरेटर के। और इधर अब लैंग्वेज आपको चेंज करनी होगी तो लैंग्वेज का भी आपको ऑप्शन मिल जाएगा, इधर से लैंग्वेज भी चेंज कर पाओगे आप, ठीक है। और इधर जैसे मूंग है, मोटा अनाज, वाइट गोल्ड, तो मतलब ये सारी चीज़ें आपको इधर मिल जाएंगी। आप अच्छी तरह से अपना पेपर दे पाओगे। तैयारी ऐसी कराऊंगा मैं आपकी कंप्यूटर की कि आप भी क्या याद रखोगे, ठीक है। जैसे इधर अब देखा होगा ग्रीन कलर आपका हो चुका है, सदाबहार, ऐसे करके मतलब आपका मैं पूरा इधर पूरा सिलेबस कंप्लीट करा के प्रैक्टिस टेस्ट दूंगा। तो इधर कोर्स में जाके आप नीचे आओगे तो कंप्यूटर ऑपरेटर के एग्जाम में व्यू मोर पे आई तो उधर दो कोर्स हैं आपके, कंप्यूटर ऑपरेटर, प्रोग्रामर, किसी में भी कोई भी कोर्स ऐड नहीं है। मैं क्लास स्टार्ट करूंगा उसके बाद ही आपके कोर्स आएंगे, ठीक है। तो उसके लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और इस पर आप लॉगिन भी कर सकते हो, लॉगिन कर लेना क्योंकि कुछ पेड कोर्स भी अगर आएंगे तो उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन करना पड़ेगा। फ्री कोर्स के लिए आपको कोई भी लॉगिन नहीं करना पड़ेगा, फ्री कोर्स आप डायरेक्ट दे पाओगे। लेकिन जो पेड कोर्स होंगे उसके लिए तो लॉगिन करके कुछ फीस होगी, फीस भी इसकी बहुत कम होती है, जो इनसे बात की है 10 रुपये 20 रुपये ऐसे करके होती है एक एक टेस्ट की, ठीक है। तो वो नॉर्मल चीज़ें इतने रुपये तो चाट पकौड़े में सब बिगाड़ देते हैं। तो यहाँ पर आपके कोर्स की टेस्ट सीरीज आएगी और आपका ये पूरा मैं कंप्लीट करा दूंगा सिलेबस जो भी है आपका। तो वीडियो कैसी लगी बताना, मिलते हैं किसी नेक्स्ट वीडियो में। और 10 तारीख से आपके अच्छी तरह से मैं पढ़ाऊँगा। तो वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम। आप सभी को मेरी प्यार भरी दिल से राम राम।